जोहार आप सभी का। <clears throat> कल एक vidhayak है पूर्णिमा नीरज सिंह, जो झरिया की vidhayak हैं, और झरिया की vidhayak होने के नाते वो एक्चुअली में है बलिया, बलिया, ये बलिया का, बलिया उत्तर प्रदेश में है, वहाँ के निवासी हैं और jharkhand में आकर वो vidhayak बनी हैं। उन्होंने कल एक बयान दिया है कि भारत के कोई भी नागरिक कहीं भी जा सकता है, बस सकता है, रख सकता है। बहुत अच्छा बयान दी है, लेकिन उस मोहतरमा को, उस vidhayak को पता नहीं है कि बस सकते हैं, रह सकते हैं, आजीविका कर सकते हैं, लेकिन वहाँ के हक अधिकार में दावा नहीं कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं दावा करने की, याद रखिए, हम बस जाने या रहने की हम दावा नहीं करते। उसमें भी उन्होंने कहा कि हम भी संविधान का जानकार हैं, हम भी संविधान को जानते हैं, हम भी संविधान को मानते हैं, हम भी संविधान को पूजते हैं। तो उसी संविधान की बात करते हैं। आज मेरे पास संविधान है, ये देखिए, ये संविधान रखा हुआ है। जिस संविधान की उस धारा की बात करते हैं जिन्होंने पूर्णिमा नीरज सिंह ने जिसका उल्लेख किया है, मैं उसकी धारा ही पढ़ना चाहता हूं, बताना चाहता हूं कि उन्होंने कैसे कहा। कहा कि निवास की स्वतंत्रता यानी फ्रीडम टू रिसाइड, अनुच्छेद 19 के 1 का ई द्वारा कहा जाता है कि भारत के नागरिकों को भारतीय राज्य क्षेत्र में कहीं भी निवास करने तथा बस जाने की स्वतंत्रता प्रदान किया गया है। ध्यान रखिएगा, भारत के नागरिकों को भारतीय राज्य क्षेत्र में कहीं भी निवास करने तथा बस जाने की स्वतंत्रता प्रदान किया गया है, लेकिन उसमें भी प्रतिबंध लगा सकता है 19 के 5 के तहत, साधारण जनता के हित में और किसी अनुसूचित जनजाति के हित के संरक्षण के लिए। ठीक है, ये इस तरह से प्रतिबंध लगा सकता है। मैडम ने वो पढ़ी तो जरूर थी, लेकिन आगे का कॉलम वो नहीं पढ़ी। आगे का कॉलम क्या कहता है कि उपजीविका आदि की स्वतंत्रता है, उपजीविका आदि की स्वतंत्रता है, नौकरी या अधिकार छीनने की स्वतंत्रता नहीं है। देखिए, freedom to carry on any occupation, अनुच्छेद 19 के 1 का एफ द्वारा भारत के सभी नागरिकों को अपनी इच्छा अनुसार कोई भी वृत्ति, उपजीविका, व्यापार अथवा कारोबार करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। ध्यान दीजिएगा, व्यापार करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई है, उपजीविका करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई है, किसी की नौकरी, किसी के हक अधिकार में दावा करने का अधिकार नहीं दिया गया है। वो उसी राज्य के निवासियों को, वो उसी राज्य के निवासियों को वो अधिकार मिल सकता है, ना कि बाहरी राज्यों के। लोग एक ही राज्य का दावा कर सकते हैं, दो राज्यों का नहीं। हम दो राज्यों की बात कर रहे हैं, एक राज्यों की नहीं। जो दो राज्यों में अधिकार ले रहा है हम उसको छीनने की बात कर रहे हैं, जो एक राज्यों में ले रहा है उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं। तो मैडम को ये चीज नहीं पता था। हम जो मांग कर रहे हैं वो मांग कर रहे हैं कि जो हमारी नौकरियां हैं, जो हमारा हक अधिकार बनता है, उसको सुरक्षित किया जाए। हम किसी को व्यापार करने से, आजीविका करने से रोक नहीं रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। और मैडम ने ये आजीविका करने की स्वतंत्रता है, व्यापार करने की स्वतंत्रता है, ये हक अधिकार छीनने की स्वतंत्रता नहीं है। और इसी मैडम की बात करते हैं, ये कहती है कि जो लोग, यही मैडम आगे कहती है कि 100 साल 200 साल से जो आए हैं यहाँ jharkhand में वो कहाँ जाएंगे। तो मैडम को वह याद दिला देना चाहते हैं कि ये एक पुस्तक है, ये एक पुस्तक है sons of the soil, Winner की एक पुस्तक है। वो लिखते हैं, विनर उस पुस्तक में लिखते हैं कि उन्नीस सौ इक्कीस में, 1921 में चौरानवे हजार सात सौ आदिवासियों को असम ले जाया गया था, असम में चाय की खेती कराने के लिए। विनर आगे लिखते हैं कि सन्स ऑफ द सॉइल पुस्तक में लिखते हैं कि छोटा नागपुर में जो विकास हुआ उससे यहाँ के लोग ही नहीं बल्कि बाहरी लोग भी लाभान्वित, लाभान्वित हुए। बंगाल तथा उत्तरी बिहार के लोगों ने महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालयों में प्रवेश किया और फिर प्रशासनिक सेवाओं पर अधिकार कर लिया। खदानों, औद्योगिक एवं व्यावसायिक गतिविधियों के महत्वपूर्ण पदों पर भी बाहरी लोगों का अधिकार हो गया। ध्यान दीजिएगा, बाहरी लोगों का अधिकार, ये हम नहीं लिखे हैं, ये किताब है सन्स ऑफ द सॉइल जो विनर ने लिखी है, उसमें लिखा गया है कि बाहरी लोगों ने किस तरह से यहाँ अधिकार कर लिया। पहले वो हमारे विश्वविद्यालय, फिर महाविद्यालयों में एडमिशन लिए, यहाँ आए, प्रशासनिक सेवा के अधिकारों आईपीएस, आईएएस जैसे पदों में बैठ गए और हमारे लिए हमारे जितने भी खदान है, औद्योगिक है, व्यावसायिक चीजें हैं, उसमें अधिकार कर लिया। ये सन्स ऑफ द सॉइल पुस्तक में लिखा गया। कानून हो गया, हम किस तरह से विस्थापित हुए ये भी बता दिए। अब है कि यहाँ जो चौरानवे हजार सात सौ जो लोग यहाँ से गए असम, उस असम में आज तक वहां के लोगों को जो jharkhand से गए उन लोगों को आज तक वहां पर असम सरकार ने मान्यता नहीं दी है कि वो कहाँ के निवासी हैं। असम के निवासी की मान्यता नहीं दी है। उनको एक अलग तर्ज पर रखा गया है, टी ट्राइब के तर्ज पर रखा गया है, यानी चाय वाले आदिवासी के तर्ज पर रखा गया। वहां असम सरकार ने ना तो उसकी भाषा की मान्यता दी है, ना असम की मान्यता दी है, ना असम के निवासी होने की मान्यता दी है। तो हम jharkhand में कैसे मान्यता दे देंगे, यानी अतिक्रमण की। और यही पूर्णिमा नीरज सिंह, यही पूर्णिमा नीरज सिंह के एक देवर हैं हर्ष सिंह, उसकी कंपनी है, उस कंपनी के एक गाड़ी है जिसका नंबर है जीरो जीरो पैंतालीस। वो कल, आज 10 तारीख को, 10 जून 2023 को उनकी एक गाड़ी आती है, रॉन्ग साइड से रेस लगा रही थी। उस गाड़ी से आ, राणा दास, राणा दास और उसकी पत्नी और उसका एक 13 वर्ष का बेटा को चपेट में ले लीजिए थे। राणा दास और उसकी पत्नी का ऑन द स्पॉट मौत हो जाता है और उसका बेटा आज भी जाके असरफी, असरफी अस्पताल जो है धनबाद में जिंदगी का जंग लड़ रहा है। उस केस का क्या हुआ? उस केस को दबा दिया गया। आज 10 दिन हुए वो रिपोर्ट में आज तक नहीं आ पाया उस केस को। ये उसकी पूर्णिमा नीरज सिंह के देवर हैं, ध्यान दीजिएगा, पूर्णिमा नीरज सिंह की देवर है हर्ष सिंह, उसकी कंपनी का गाड़ी है जीरो जीरो पैंतालीस, जो पूरा हम कोई विदाउट प्रूफ बात करते नहीं, कभी भी हम आंकड़ों से बात करते हैं, कभी भी हम तथ्यों से बात करते हैं। आप 10 तारीख का पेपर पलट के देख लीजिएगा, उसमें साफ साफ शब्दों में लिखा है हर्ष सिंह का कंपनी का गाड़ी जीरो जीरो पैंतालीस ने राणा दास और उसकी पत्नी और उसके तेरह वर्ष के बच्चा को रोन दिया, जिसमें से राणा दास की मृत्यु हो जाती है, उसकी पत्नी की ऑन द स्पॉट मृत्यु हो जाती है और उसका बच्चा आज भी जिंदगी का जंग लड़ रहा है असर पे। उसका आज तक कार्रवाई क्यों नहीं हुआ? आज तक उसका जांच क्यों नहीं हुआ? और यही पूर्णिमा नीरज सिंह का क्षेत्र है जहां से वो जीतती हैं। देखिए ये पेपर है, इसमें लिखा हुआ है कि कोयले की तस्करी में सब सेट कतरास, बागमारा, झरिया और निरसा क्षेत्र में जमकर हो रहे क्षेत्र। झरिया जहां से वो vidhayak है, उसी झरिया की हम बात कर रहे हैं। दामोदर नदी और टासरा साइडिंग, झरिया में दामोदर नदी और टासरा साइडिंग में बनी है तस्करों का सेफ जोन। सबसे ज्यादा कोयला की चोरी यही पूर्णिमा नीरज सिंह के क्षेत्र में हो रहा है। और ये कोयला का चोरी कौन कर रहा है? यही इसी मैडम, इसी vidhayak के सह में ये कोयला की चोरी हो रहा है। सबसे ज्यादा कोयले की लूट यहीं पर हो रही है। सबसे ज्यादा कोयले की चोरी यही चार क्षेत्रों में हो रही है, कतरास, बागमारा, झरिया और निरसा, जिसमें से ये मैडम का क्षेत्र आता है, यही vidhayak का क्षेत्र आता है। लेकिन इसमें इसका मुंह नहीं खुलेगा, इसका आवाज नहीं खुलेगा। एक और पेपर कट है, इसी ऐसी मैडम का क्षेत्र है जिसमें धनबाद में कोयला तस्करी के सारे रिकॉर्ड टूटे। ये देखिए, ये अखबारों में छपी है, हम ऑथेंटिक चीज बता रहे हैं, कोई विदाउट ऑथेंटिक नहीं बता रहे हैं। धनबाद में कोयला तस्करी के सारे रिकॉर्ड टूटे, हर महीने 600 करोड़ रुपए का काला धंधा। याद रखिएगा, आपके आंकड़ों में भी नहीं अटेगा शायद। छह सौ रुप-, छह सौ करोड़, छह सौ करोड़ रुपए का काला धंधा हर महीने हो रहा है। 600 करोड़ यानी 12 महीने में कितना होते हैं? 12 महीने, 12 महीने को 600 से मल्टीपल कर दीजिए, कितना करोड़, कितना अरब खरब रुपया आया आप समझ लीजिए। इतना कोयला चोरी केवल एक धनबाद क्षेत्र से हो रहा है, एक धनबाद क्षेत्र से। और कोयला के खान कितना है समझ सकते हैं कि कितना कोयला का चोरी हो रहा है। और बहुत सारे आंकड़े हैं, इसी मैडम के बहुत सारे आंकड़े हैं। यहीं देखिए आगे भी है, इस आंकड़ों को देखें तो धनबाद की कोलवरियों से हर दिन 500 हाइवा कोयला की अवैध निकासी। 500 हाइवा कितना होता है? 500 हाइवा का आप मल्टीपल कर लीजिए, हमको लगता है आंकड़े भी हमारे हिसाब से कैलकुलेटर भी फेल हो जाएगा। 500 हाइवा कोयला डेली चोरी हो रहा है। ये मैडम कहाँ सोई हुई है? ये पूर्णिमा नीरज सिंह कहाँ सोई हुई है? कोई बताए इनको कहाँ सोई हुई है? इन पे क्यों नहीं सवाल खड़ा करती है? ये जब बात आता है हमारा, और ये मैडम एक और बात बोल रही कि यहीं के लोगों ने हमें वोट दिया है, यहीं के लोगों ने हमें जिताया है। तो याद रखें मैडम, उस समय आंदोलन को अभी 1.5 साल हुए हैं। आंदोलन जब, जब आप जीती हैं थी उस समय आंदोलन शुरू नहीं हुआ था, आंदोलन अभी शुरू हुआ है। देखते हैं आगे क्या होता है, कौन आपको जिताता है। ये मैडम का मुंह नहीं खुलेगा। ये जिसका, आ, जिसको रोन दिया गया, गाड़ियों से रोन दिया गया, उसमें इस मैडम की मुंह नहीं खुल रही। क्यों? क्योंकि इसका देवर था, हर सिंह इसका देवर था, इसलिए इसकी कंपनी की गाड़ी थी, इसलिए इसका कंपनी द्वारा, इसका गाड़ी द्वारा रोंदा गया, इसलिए।
मैडम, अभी आपको अब jharkhand जो है वो जवान हो चुका है, सयान हो चुका है, अब ऐसे हम चलने नहीं देंगे। आप कानून की बात करते हैं, आप संविधान की बात करते हैं, आप अकेला इकलौता ऐसा नहीं है जिसने संविधान को पढ़ा है। संविधान हम भी पढ़े, संविधान हमारे पास भी है, एक नहीं चार चार पांच पांच राइटर का संविधान है। लाइए, आइए डिबेट कीजिए संविधान में क्या है। आप संविधान की बात करते हैं, आप केवल संविधान पढ़ लिए, आप और किताब क्यों नहीं पढ़े? बहुत सारे किताब हैं, आप और भी पढ़िए। jharkhand के दस्तावेज हैं, वो पढ़िए, देखिए किस तरह से हमें बाहरी लोगों ने अतिक्रमण किया है। वीर भारत तलवार की किताबें हैं, उसको पढ़िए किस तरह से हमें अतिक्रमण किया गया है। आज जितने भी पद हैं, आज हम इतने दयालु प्रवृत्ति के लोग हैं हम झारखंडी कि 18 vidhayak सांसद हम बाहरी बना दिए, बाहरी लोगों को बना दिए। समझने वाला विषय है। आप धनबाद में ही देख लिए, पीएन सिंह सांसद, पूर्णिमा नीरज सिंह बाहरी, जयमंगल सिंह बाहरी, सारे बन्ना गुप्ता बाहरी, कितने लोग हम लोग बाहरी बना दिए। लेकिन क्या jharkhand का एक आदमी, एक व्यक्ति जो कभी किसी बाहरी राज्य में जाकर एक मुखिया ही बना हो, अरे उतना तो छोड़ दीजिए, कोई वार्ड बना हो, कोई पंचायत समिति बना हो, नहीं बना होगा। तो ये चीज हमें सोचना पड़ेगा। ये आंदोलन केवल 1932 का नहीं है, यह आंदोलन झारखंडियत की है, झारखंडियत की भावना को जगाने की है, jharkhand की अस्मिता जो खराब बर्बाद हो रही है, जो अस्तित्व खत्म हो रहा है, उसको बचाने की है। ये लड़ाई केवल 1932 की नहीं है। उससे 1932 के साथ साथ हमारा हक अधिकार, हमारा jharkhand के अस्तित्व और अस्मिता कैसे बचेगी, उसकी लड़ाई है। तो याद रखें पूर्णिमा नीरज सिंह जी vidhayak कि कल दिन अगर कुछ बयान दीजिएगा तो सोच समझ के दीजिएगा, नहीं तो संविधान हमारे पास भी है, कानून के जानकार हम भी हैं, हम वहां फाड़ेंगे जो आप समझ नहीं सकते हैं। हम तर्कों से फाड़ेंगे, हम संविधान के साथ फाड़ेंगे, ऐसा नहीं कि हम कुछ भी उलूल जुलूल बोल देंगे। जो बो-, बोल रही थी कि जो लोग आए हैं बाहर से, जो 100 साल से रह रहे हैं, दो साल से, दो सौ सालों से रह रहे हैं, वो मंगल ग्रह से आए हैं। मंगल ग्रह से कोई नहीं आया है। मंगल ग्रह में तो जीवन की उत्पत्ति भी नहीं हुई है। मंगल ग्रह में जीवन ग्रह म-, खरबों रुपया मंगल ग्रह में खोज हो गया, अभी तक जीवन वहां पर टिकेगा कि नहीं टिकेगा उसका कोई भरोसा नहीं। आप मंगल ग्रह से आए हैं, मंगल ग्रह से कोई नहीं आया है ना। मंगल ग्रह में जाके संविधान बना है, संविधान भी यहीं के लोग बनाए हैं और जो आए हैं वो इसी धरती से आए हैं, मंगल ग्रह से कोई नहीं आया है। धन्यवाद, जोहार।